अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, हम लोगों ने automation वाला चैप्टर स्टार्ट किया हुआ था और इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम लोग आपके कोर्स कंटेंट्स का दूसरा टॉपिक पढ़ने वाले हैं, जिसमें हम लोग automation की क्लिनिक, Industrial और क्वालिटी कंट्रोल में एप्लीकेशंस पढ़ेंगे। तो स्टूडेंट्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं प्रीवियस वीडियो आपको रिवाइज़ करा दूं। प्रीवियस वीडियो में हम लोगों ने ये देखा था कि automation क्या होती है, automated सिस्टम्स कौन से होते हैं। उसके बाद हम लोगों ने मैनुअल और automated जो सिस्टम थे उनके दरमियान में डिफरेंस पढ़ा था और इनके एडवांटेजेस को पढ़ा था। और लास्ट पे हमने अपने automated एनालिटिकल सिस्टम्स की टाइप्स पढ़ी थी, जिनमें हमने दो टाइप्स को थोड़ा डिटेल में पढ़ा था, डिस्क्रीट और कॉन्टिन्यूस फ्लो एनालाइजर्स। तो स्टूडेंट्स, इस वीडियो के अंदर हम लोग automation की एप्लीकेशंस पढ़ने वाले हैं डिटेल के अंदर। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन प्रेस करना मत भूलें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। सबसे पहले हम लोग पढ़ने वाले हैं automation की क्लिनिक के अंदर एप्लीकेशंस। फर्स्ट वन है electronic health records EHR। Students, automation की एप्लीकेशंस क्लिनिक के अंदर कौन सी होती हैं? मतलब ऑटोमेटिकली सिस्टम्स जो हमारे पास आए हैं वो क्लिनिक में इलेक्ट्रॉनिक हेल्थ रिकॉर्ड के लिए यूज़ हो सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक हेल्थ रिकॉर्ड से क्या होगा कि कंप्यूटर के अंदर ही ऑटोमेटिक मशीनरी या इसके सिस्टम के अंदर हमारे पेशेंट की तमाम मेडिकल हिस्ट्री, तमाम इंफॉर्मेशंस, उसकी पिछली लैब की रिपोर्ट्स वगैरह हमारे पास जो होंगी कंप्यूटर के अंदर ही होंगी। तो ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज है, एप्लीकेशन है हमारी automation की क्लिनिक के अंदर। नेक्स्ट आती है medical imaging analysis. Students, medical image analysis कर सकते हैं हम लोग automated सिस्टम्स को यूज़ करते हुए। स्टूडेंट्स, जो रेडियोलॉजिस्ट होते हैं ये स्पेशलाइज्ड डॉक्टर होते हैं, मेडिकल इमेजिंग को यूज़ करते हुए हमारी इंजरीज और डिजीज़ को ट्रीट करते हैं। जैसा कि हमारे सिटी स्कैन्स होते हैं, एक्सरेज होती हैं, मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग एमआरआई होते हैं, उसके अलावा और भी डिफरेंट इमेजिंग जो होती हैं इनको रीड आउट करते हैं रेडियोलॉजिस्ट। तो जो हमारे पास automated सिस्टम्स हैं ये रेडियोलॉजिस्ट की हेल्प करेंगे कि वो इन सब चीज़ों को स्टडी करके डायग्नोसिस कर सके, सब कुछ ऑटोमेटिकली करेंगे वो। नेक्स्ट हमारे पास आता है मेडिकल मैनेजमेंट। स्टूडेंट्स, मेडिकल की फील्ड के अंदर ऑटोमेटिक सिस्टम्स को हम लोग मैनेजमेंट के लिए यूज़ करते हैं। मैनेजमेंट को रिड्यूस करने का मतलब ये है कि हमारे पेशेंट की ट्रीटमेंट करवाने का जितना भी प्रोसेस है उसमें आने वाले जो मेडिकेशंस के प्रोसेसेस हैं, डायग्नोसिस हैं, जो उसके ट्रीटमेंट्स हैं, वो सब प्रोसीजर्स जो हैं उनमें कोई एरर नहीं आएगा, क्योंकि हम लोगों ने कंप्यूटराइज्ड करनी है हर चीज़। तो हमारी कोई मेडिसिन के नेम में गलती नहीं हो सकती, हमारा किसी प्रोसीजर में गलती नहीं हो सकती, क्योंकि सब कुछ ऑटोमेटिक होगा। तो automation मैनेजमेंट के लिए बहुत ही ज़रूरी है।
नेक्स्ट आता है लेबॉरेटरी टेस्टिंग। हमारे लैब्स में जितने भी टेस्ट होते हैं उन सबको किस तरह से हम लोग करते हैं, ऑटोमेटिक सिस्टम्स को यूज़ करते हुए इजीली कर सकते हैं। अगर हम ऑटोमेटिकली एनालिसिस करें तो उससे हमें बहुत जल्दी रिपोर्ट्स मिल जाएंगी और जितने भी हमारे ये लेबॉरेटरी के प्रोसेसेस होते हैं इन सब में टाइम भी सेव हो जाएगा और ये फास्ट हो जाएंगे। और उसके अलावा डायग्नोस्टिक एक्यूरेसी भी आएगी, क्योंकि वो मशीन ने टेस्ट करके दिया होगा तो हमारे पास ये श्योरिटी होगी कि हमारे पास जितने भी रिजल्ट्स आए हैं वो सब बिल्कुल एक्यूरेट और प्रिसाइज हैं। नेक्स्ट आता है अपॉइंटमेंट शेड्यूलिंग। स्टूडेंट्स, जब हमने डॉक्टर से अपॉइंटमेंट लेनी होती है तो उसका शेड्यूल मैनेज करने में ऑटोमेटिक सिस्टम्स हमारे लिए बहुत ही हेल्पफुल है। वो हमारे पेशेंट की शेड्यूल को सही तरह से मैनेज कर सकते हैं, फिर उसको याद दिलाएंगे, दिला सकते हैं कि आपका आज अपॉइंटमेंट है। फॉर एग्जांपल, अगर आपने कहीं पे अपॉइंटमेंट ली है डॉक्टर के पास और आपकी किसी स्पेसिफिक डेट को आपकी बारी है, तो जो सिस्टम ऑटोमेटिक होगा वो आपको उस डेट को आपको मैसेज सेंड कर देगा या कॉल कर देगा और आपको रिमाइंड भी करा देगा और आपकी शेड्यूल भी सेट कर देगा। ये सब जो एडवांटेज है ये automation के हैं हमारे Clinical एप्लीकेशंस के अंदर। नेक्स्ट आता है टेली मेडिसिन। स्टूडेंट्स, टेली मेडिसिन का मतलब ये है कि टेली कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी को यूज़ करते हुए पेशेंट का डायग्नोसिस हो। आपने देखा होगा कि हमारे पास जो मॉडर्न आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आई है उसमें टेली मेडिसिन भी मौजूद है। उसमें हम लोग अपनी सिम्टम्स अगर बता सकते हैं उस टूल को और वो ऑटोमेटिकली हमें हमारी डिजीज़ बता देगा और हमें उसका जो ट्रीटमेंट है वो भी बता देगा। इसी तरह टेली कम्युनिकेशन को यूज़ करते हुए अगर हम किसी डॉक्टर से राब्ता रख रहे हैं तो हमें कितना फ़ायदा होगा कि हम घर बैठे मोबाइल पे बात कर लेते हैं डॉक्टर से और उससे मेडिसिन ले लेंगे। इस तरह हमें बार बार क्लिनिक जाने की ज़रूरत नहीं होगी। तो ये भी बहुत बड़ी एडवांसमेंट है automation की क्लिनिक के अंदर। नेक्स्ट हमारे पास आता है रोबोटिक सर्जरी। अब automation हमारे पास सर्जिकल प्रोसीजर्स में भी यूज़ होती है। ख़ास तौर पे जो हमारे पास मिनिमल इन्वेसिव टेक्निक्स हैं। मिनिमल इन्वेसिव का मतलब ये होता है कि ऐसी सर्जरीज जिनमें हम लोग बहुत ही मिनिमम सी इंसीजन करते हैं और बहुत ही शॉर्टर रिकवरी टाइम होता है उसका। तो ऑटोमेटिक सर्जिकल प्रोसीजर्स को यूज़ करते हुए हम एक मिनिमम सी इंसीजन या मिनिमम सी कट के ज़रिए से पूरी की पूरी जो टेक्निक है उसको हम यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, मैं आपको एग्जांपल देती हूँ। अगर आपने आपका किडनी स्टोन है और उसको हमने रिमूव करना है मैनुअल तरीके से, तो क्या करेंगे, जो बड़े किडनी स्टोन्स होते हैं वो किस तरह से रिमूव करता है, या तो लेज़र के ज़रिए से, और जो लेज़र है वो भी हमारे पास रोबोटिक सर्जरी में आता है और वो भी ऑटोमेटिक प्रोसेस है। लेकिन दूसरा प्रोसीजर क्या होता है कि आपकी किडनी का ऑपरेट करेंगे और फिर वहाँ से किडनी स्टोन को रिमूव करेंगे। लेकिन अगर हम लोग रोबोटिक सर्जरी करें उस किडनी की, तो क्या करेंगे, एक बहुत ही मिनिमल इन्वेसिव टेक्निक हम यूज़ करेंगे। उसमें एक छोटा सा कट या छोटी सी सुराख जितनी ओपनिंग करेंगे आपकी किडनी के पास, और उसमें से आपकी रोबोटिक सर्जरी की जो टेक्निक्स है उसको यूज़ करते हुए एक छोटी सी वायर को अंदर एंटर करेंगे और आपके अंदर किडनी को क्लीन भी कर देंगे, आपके किडनी के अंदर जो भी किडनी स्टोन्स हैं उनकी तोड़ फोड़ भी कर देंगे। तो ये सब क्या होगा, ये सब automation की बदौलत ही हुआ है कि हम लोग बड़ी सर्जरी से बच जाते हैं और बिल्कुल एक छोटे से कट से या छोटी सी ओपनिंग से हमारी बॉडी के अंदर सर्जरीज हो जाती हैं। नेक्स्ट आता है हेल्थ मॉनिटरिंग। अब हमारी हेल्थ मॉनिटरिंग के लिए यूज़ होने वाली जो कॉमन डिवाइसेस हैं जैसे कि ब्लड प्रेशर चेक करना, ब्लड शुगर चेक करना, हार्ट बीट चेक करना, ये सब चीज़ें जो हैं ये हम लोग ऑटोमेटिक सिस्टम्स को यूज़ करते हुए बहुत ही आसान बना लेते हैं इनको। इसके लिए हमारे पास वेरिएबल डिवाइसेस हैं या फिर रिमोट सेंसर्स हैं जो ऑटोमेटिकली हमारी हेल्थ को मॉनिटर कर लेते हैं और पेशेंट की ट्रैकिंग भी करते रहते हैं साथ साथ। नेक्स्ट है रोबोटिक्स असिस्टेड सर्जरी। ये पिछली वाली एप्लीकेशन से ही मिलती जुलती है कि हम लोग रोबोटिक सिस्टम्स की हेल्प लेते हैं, जैसे कि सर्जन्स या वर्कर की जगह पे हम लोग रोबोट्स वगैरह को यूज़ करते हैं जो हमारी हेल्प करते हैं सर्जरीज के अंदर, और उससे क्या होता है कि ह्यूमंस की वजह से जो एरर आने होते हैं वो रिड्यूस हो जाते हैं। नेक्स्ट है लेबॉर्ट्री automation. हमारी लैब के अंदर होने वाले जितने भी प्रोसेसेस हैं, क्लिनिक में जो लैब है, हमारे ब्लड सैंपल्स को लेना, उनको एनालाइज करना, उनकी रिपोर्ट्स वगैरह बनाना, इस तरह काफ़ी तरह के एनालिसिस होते हैं हमारे हॉस्पिटल्स या क्लिनिक के अंदर। तो उनको अगर हम ऑटोमेटिकली देखें तो automation बहुत ही हेल्पफुल है हमारे लेबॉर्ट्री और लेबॉर्ट्री के अंदर लेबॉर्ट्री प्रोसेसेस की स्मूथ रनिंग के लिए हमारे लिए बहुत ही हेल्पफुल है। बिलिंग एंड इंश्योरेंस प्रोसेसिंग। अब हमारे हॉस्पिटल के अंदर बिल पे करना और ज़्यादा आसान हो गया है automation की वजह से। इससे हमारा पेपर वर्क वगैरह जो है ये ख़त्म हो गया है और हर चीज़ ऑटोमेटिकली हो जाती है, तो ये भी बहुत बड़ा एडवांटेज है automation का। तो स्टूडेंट्स, आपने यहाँ तक कुछ एप्लीकेशंस पढ़ी और देखा कि हम लोग किस तरह से automation को यूज़ करते हुए अपने क्लिनिक को इम्प्रूव कर सकते हैं और हमारी हेल्थ केयर में भी इम्प्रूवमेंट आ सकती हैं। इसकी और भी बहुत सारी एप्लीकेशंस हो सकती हैं। अगर आपको कोई एप्लीकेशन पता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताएं। अब हम नेक्स्ट मूव करते हैं। नेक्स्ट आता है industrial applications in automation. Industries के अंदर automation की क्या-क्या एप्लीकेशंस हो सकती हैं। सबसे पहले है मैन्युफैक्चरिंग। अब स्टूडेंट्स, इंडस्ट्रीज़ के अंदर प्रोडक्ट्स को बनाने के लिए मैन्युफैक्चरिंग के प्रोसेस के अंदर automation हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। अब हम लोग इंडस्ट्रीज़ में automation को यूज़ करते हैं हमारे प्रोडक्ट के मटेरियल को बनाने के लिए, वेल्डिंग, पेंटिंग, प्रोडक्शन की स्पीड को इंक्रीज़ करने के लिए, कंसिस्टेंसी को इंक्रीज़ करने के लिए।
और भी बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं मैन्युफैक्चरिंग के अंदर ये जिसमें हम लोग automation को यूज़ करते हैं। नेक्स्ट आता है Quality कंट्रोल। अब automated इंस्पेक्शन सिस्टम्स जो हैं हमारे पास, ये हमारे प्रोडक्ट की क्वालिटी को डिटेक्ट करते हैं और उसमें अगर कोई डिफेक्ट होता है तो हमें बता देते हैं। उसके अलावा हमारे प्रोडक्ट की ये श्योरिटी देते हैं ये वाले सिस्टम्स कि हमारा प्रोडक्ट क्वालिटी स्टैंडर्ड्स को मीट कर रहा है या नहीं कर रहा। नेक्स्ट आता है पैकेजिंग एंड लेबलिंग। स्टूडेंट्स, अब हमारे पास जितने भी पैकेजिंग होती है प्रोडक्ट की या लेबलिंग वगैरह, वो सब कुछ ऑटोमेटिकली होता है, तो ये भी बहुत बड़ा एडवांटेज है हमारे पास automation का। नेक्स्ट हमारे पास है वेल्डिंग एंड फैब्रिकेशन। इंडस्ट्रीज़ के अंदर ख़ास तौर पे जो हमारे पास लार्ज इंडस्ट्रीज़ हैं, रोबोटिक वेल्डिंग सिस्टम वहाँ पे इस्टेब्लिश हुए हुए हैं जो कि हमारी वेल्डिंग के अंदर हमारी हेल्प करते हैं। उसके अलावा जो हमारा प्रोडक्ट है उसकी ड्यूरेबिलिटी को भी इंक्रीज़ करते हैं और उसकी प्रोडक्शन टाइम को भी रिड्यूस करते हैं, कम टाइम में ज़्यादा अमाउंट ऑफ प्रोडक्ट्स में देते हैं। नेक्स्ट आता है केमिकल प्रोसेसिंग। अब हमारी इंडस्ट्री के अंदर जो कम्प्लेक्स केमिकल प्रोसेसेस होते हैं, अगर हम उनको मैनुअली करें तो उनमें बहुत सारे डिफेक्ट्स आ सकते हैं, लेकिन अगर हम लोग उनको ऑटोमेटिकली करते हैं तो क्या होता है, हमारे पास बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आते हैं, हमारे पास ज़्यादा एफिशिएंट, ज़्यादा प्रिसाइज, ज़्यादा एक्यूरेट रिजल्ट आते हैं और ह्यूमन एरर जो है वो भी मिनिमाइज हो जाते हैं। नेक्स्ट आता है माइनिंग एंड एक्सप्लोरेशन। अब हम लोग माइनिंग के अंदर अपनी कानों की खुदाई करने के लिए भी यूज़ करते हैं automation को। उससे क्या होता है, हमारे पास ऑटोमोनस व्हीकल्स और ड्रिलिंग सिस्टम्स हैं जिनको हम लोग यूज़ करते हैं as an automatic devices for mining and exploration. इससे ह्यूमंस भी सेफ रहते हैं और हमें वहाँ से कोई ख़तरा नहीं होता। नेक्स्ट आता है एनर्जी मैनेजमेंट। स्टूडेंट्स, इंडस्ट्रीज़ के अंदर एनर्जी की मैनेजमेंट करना कोई आसान काम नहीं है, लेकिन उसके लिए हम लोग automated सिस्टम्स को यूज़ करते हैं जो हमारे एनर्जी की यूजेस को भी रेगुलेट करते हैं। और इस तरह के इक्विपमेंट्स हमने अब रख दिए हैं इंडस्ट्रीज़ के अंदर जो कि एनर्जी की जो यूजेज है उसको भी ऑप्टिमाइज़ करते हैं और हमारी एनर्जी की जो एफिशिएंसी है उसको ऑप्टिमाइज़ करके उसकी कॉस्ट को रिड्यूस करते हैं। मतलब ऑटोमेटिक सिस्टम्स हमें कम कॉस्ट में ज़्यादा एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। नेक्स्ट आता है डाटा एनालिसिस। स्टूडेंट्स, हमारी इंडस्ट्रीज़ के अंदर डाटा एनालिसिस के लिए ऑटोमेटिक सिस्टम्स यूज़ होते हैं। अब तो हर जगह पे ये डाटा को कलेक्ट करेंगे, एनालाइज करेंगे और उसमें अगर कोई हमें चेंज चाहिए तो उसका भी बता देंगे। नेक्स्ट आता है industrial internet of things, I I O T. अब automation जो है वो industrial internet of things machinery को यूज़ करते हैं और इनको यूज़ करते हुए हमारे पास रियल टाइम मॉनिटरिंग आती है and remote control for enhance performance. Industrial internet of things को हम लोग यूज़ करते हैं। इस मशीनरी को यूज़ करने से हमारे पास अपने प्रोडक्ट की रियल टाइम मॉनिटरिंग आती है। उसके अलावा हमारे पास रिमोट कंट्रोल आ जाता है कि उस रिमोट कंट्रोल को यूज़ करते हुए हम अपने प्रोडक्ट की परफॉर्मेंस को हम लोग इंक्रीज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है supply chain management. Students, management को ऑप्टिमाइज़ करने के लिए हमारे पास ऑटोमेटिक सिस्टम्स बहुत ही हेल्पफुल होते हैं। ये हमारे प्रोडक्ट की टाइमली डिलीवरी करते हैं। उसके अलावा उसकी सप्लाई में जो भी इश्यूज़ वगैरह आते हैं उनको भी ऑप्टिमाइज़ करते हैं। तो स्टूडेंट्स, हमने automation की कुछ एप्लीकेशंस देखी Industrial सेक्टर के अंदर। Automation हमारे इंडस्ट्री के अंदर हमारे प्रोडक्ट की प्रोडक्टिविटी, सेफ्टी और कॉस्ट इफेक्टिवनेस के लिए बहुत ही हेल्पफुल है और बहुत ही यूज़फुल है। अब नेक्स्ट हम लोग पढ़ते हैं क्वालिटी कंट्रोल के एप्लीकेशंस automation के अंदर। स्टूडेंट्स, क्वालिटी कंट्रोल क्या होता है आपको मैंने बहुत ही डिटेल बताया हुआ है एक वीडियो लेक्चर के अंदर। अगर आपने वो वाला लेक्चर नहीं देखा क्वालिटी एश्योरेंस और क्वालिटी कंट्रोल वाला, तो आप जाके उसको लाजमी देखिए, मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगा। उसके अलावा उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगी। तो automation के, के ज़रिए से हम लोग क्वालिटी कंट्रोल में कौन-कौन सी एप्लीकेशन लाए हैं इनको देखते हैं। सबसे पहले हमारे पास आता है inspection system. Students, quality control के अंदर ऑटोमेटिक सिस्टम जो है ये इंस्पेक्शन करते हैं, मतलब डिटेक्शन करते हैं हमारे प्रोडक्ट में आने वाली डेविएशंस का, उनमें आने वाली इनकंसिस्टेंसीज का या उनमें आने वाले किसी भी डिफेक्ट का, और उसके बाद हमारे प्रोडक्ट के अंदर से उन सब डिफेक्ट्स को रिमूव करते हैं और उनको क्वालिटी स्टैंडर्ड्स के मुताबिक ही प्रिपेयर करते हैं। नेक्स्ट आता है स्टैटिस्टिकल प्रोसेस कंट्रोल। अब स्टूडेंट्स, automation के ज़रिए से हम लोग अपने जो प्रोडक्ट है उसके डाटा को कलेक्ट कर सकते हैं रियल टाइम के अंदर अपने स्टैटिस्टिकल प्रोसेस कंट्रोल को यूज़ करते हुए। मतलब हमारे पास इस तरह के सॉफ्टवेयर या ऐसी एप्लीकेशंस हैं जो कि ऑटोमेटिक हैं, जिसके ज़रिए से हम लोग किसी भी तरह का स्टैटिस्टिकल एनालिसिस कर सकते हैं उन ऐप्स के अंदर ही अपने तमाम प्रोडक्ट्स का, और उससे ह्यूमन एरर भी रिड्यूस हो जाएगा। नेक्स्ट आता है कैलिब्रेशन एंड टेस्टिंग इक्विपमेंट। अब automation के ज़रिए से जो भी हमारे इंडस्ट्री में प्रोड्यूस होने वाला कंपोनेंट है या प्रोडक्ट है उसकी हम लोग कैलिब्रेशन और टेस्टिंग जो है वो बिल्कुल ठीक तरह से कर सकते हैं। उसमें हमारे पास कोई मेजरमेंट एरर नहीं आएगा और उसकी एक्यूरेसी भी मेंटेन होगी और उसकी क्वालिटी भी अच्छी होगी। नेक्स्ट आता है test automation. अब स्टूडेंट्स, क्वालिटी कंट्रोल।